DD Kisan, बदलते भारत की शान।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Doordarshan Kisan सरकार आपके साथ कार्यक्रम में मैं अदिति शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ। हमारे इस कार्यक्रम का उद्देश्य यही है कि हम हर उस पहलू के बारे में आपको जागरूक कर सके, सभी जानकारियां आप तक पहुंचा सके जिसमें सरकार आपके साथ है। और आज भी कुछ ऐसी ही अहम जानकारियां हम आप तक पहुंचाने वाले हैं। आज हम बात करने वाले हैं आज के समय की बहुत बड़ी समस्या पराली प्रबंधन के बारे में। जी हाँ, पराली प्रबंधन एक समस्या है, लेकिन इसमें भी सरकार आपका पूरा पूरा सहयोग करने के लिए तैयार है। तो किस तरह से सरकार का सहयोग पाकर हमारे किसान यानी कि आप लोग अच्छी तरह से पराली प्रबंधन कर सकते हैं, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे, आप तक जानकारियां पहुंचाएंगे। तो आइए सबसे पहले कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और आपको इसी से संबंधित कुछ अहम बातें बताते हैं।
नवंबर दिसंबर का महीना और उत्तर भारत के आसपास के क्षेत्र का नजारा साल भर से कुछ अलग होता है। इस समय वातावरण में एक धुंध सी छाई रहती है, जिसकी एक वजह पराली मानी जाती है, क्योंकि फसल कटाई के बाद कुछ किसान खेत में बची पराली को आग के हवाले कर देते हैं और इससे उठने वाला धुआं हवा में घुले धूल के कणों के साथ मिलकर प्रदूषण को बढ़ा देता है, जो सेहत और पर्यावरण के लिए काफी हानिकारक है। इस स्थिति को नियंत्रित करने के लिए वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग समय समय पर रूपरेखा तैयार करता है, जिसके तहत इस समस्या को काफी हद तक कम किया जा रहा है। साथ ही सरकार की दखल और जागरूकता अभियान के बाद इन घटनाओं में काफी कमी आई है। आंकड़ों की माने तो साल दो हज़ार इक्कीस में एक महीने में पराली जलाने के एक हज़ार सात सौ पचानवे मामले दर्ज किए गए, जबकि साल दो हज़ार बीस में इसी अवधि के दौरान चार हज़ार आठ सौ चौवन मामले दर्ज किए गए थे। सरकार का जोर है कि धान की ऐसी किस्मों को बढ़ावा दिया जाए जिससे अवशेष की समस्या को सुलझाना आसान हो। इसके अलावा नए नए रिसर्च वर्क किए जा रहे हैं, जिससे पराली को कई तरह से उपयोगी बनाया जा रहा है। इन प्रयासों से किसानों की आय भी बढ़ेगी और पराली निपटान का सही जरिया भी मिल सकेगा। हालांकि जागरूक किसान पराली को मिट्टी में मिलाकर खेती कर रहे हैं, वहीं युवा इससे नए स्टार्टअप शुरू कर रहे हैं, जिसमें पराली से डिस्पोजेबल प्लेट, प्लाई, बायोगैस संयंत्र के लिए कच्चा माल बनाना शामिल है। इसके साथ ही लैब में भी पराली से कुछ ऐसा तैयार किया जा रहा है जो इसे फिजूल से कई गुना उपयोगी बना देगा। सी आई ए बी की रिसर्च फसल अवशेषों को ऐसे पायदान पर ले जा रही है जहां से सिर्फ और सिर्फ मुनाफे की राह मिलती है।
पराली प्रबंधन, जैसा कि हमने पहले भी कहा, आज के समय की बहुत बड़ी समस्या है। किस तरह से इससे निपटारा किया जा सकता है, क्या है इसका समाधान, आइए इस पर विस्तृत जानकारी के लिए रुख कर लेते हैं हमारे विशेषज्ञ का। हमारे विशेषज्ञ, हमारे विशेष मेहमान हमारे साथ उपस्थित हैं। आइए सबसे पहले आपका परिचय करवा देते हैं। डॉक्टर राजबीर सिंह जी हमारे साथ उपस्थित हैं। ये सहायक महानिदेशक हैं सस्य विज्ञान, कृषि वानिकी एवं जलवायु परिवर्तन आई सी ए आर में। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम सरकार आपके साथ में।
नमस्कार
आज हम बात कर रहे हैं यहाँ पर पराली प्रबंधन के बारे में। तो पराली प्रबंधन के बारे में सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि अगर हम बात करते हैं इसकी, तो इसमें कौन कौन सी चीजें शामिल हैं?
आदित्य जी। पराली जैसा कि आप जानते हैं, धान की कटाई के बाद जो अवशेष बचते हैं उसको हम जनरली पराली बोलते हैं। किसान उसको पराली के नाम से ही जानता है।
जी।
अब जब बात आती है कि पराली की समस्या क्या है तो इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में जाना चाहूँगा मैं। उत्तरी भारत की यदि मैं बात करूँ, धान का इलाका जो है पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश की बात करें तो करीब पंजाब के अंदर बत्तीस लाख हेक्टेयर भूमि में धान की रुपाई होती है, हरियाणा में चौदह से पंद्रह लाख हेक्टेयर के अंदर और उत्तर प्रदेश में भी करीब चालीस लाख हेक्टेयर के करीब पराली होती है।
हम्म।
अब देखें करीब सौ एक सौ दस मिलियन यदि लाख हेक्टेयर की बात करूं तो तीनों डिस्ट्रिक्ट के अंदर होती है, तीनों स्टेट्स के अंदर ये धान की खेती होती है।
जी। हम्म।
जब इसकी हार्वेस्टिंग होती है तो धान को कंबाइन से काटा जाता है ज़्यादातर, और काटने के बाद जो उसका अवशेष बच जाता है जिसको हम पराली कहते हैं, उसको किसान समय के अभाव के अंदर उसको आग लगा देता है।
हम्म। जी।
और आप जानते ही हैं कि पराली को लगाने से फिर पॉल्यूशन होता है।
जी।
जो पर्यावरण की बात करें और उसका क्या निदान हो सकता है इसके बारे में चर्चा थोड़ी देर में करेंगे, लेकिन ये मैं बताना चाहूँगा कि पराली को जब हार्वेस्ट करते हैं और उसके बाद पराली को आग लगाते हैं, यदि उसी पराली को मैं खेत में मिला दूँ तो जब आग लगाते हैं तो करीब मतलब एक हेक्टेयर भूमि के अंदर जो पराल को जलाते हैं तो बारह टन विषैली गैसें निकलती है।
जी। हम्म। हम्म। जी।
और यदि इसी पराली को हम खेत में यूज़ कर लें, उसकी मल्चिंग करके या उसको खेत में मिला लें, तो उसका योगदान जो खेत की उर्वरा शक्ति बढ़ाने में है वो करीब करीब बारह बैग जो फर्टिलाइज़र के होते हैं उसके बराबर होती है।
हम्म।
और यदि इसकी मैं आकलन करूं तो करीब पाँच हज़ार रुपये प्रति हेक्टेयर के हिसाब से किसान को उसका फ़ायदा हो जाता है। यानी कि यदि इस पराली को यदि हम पोल्यूशन की तरफ करें तो वो धुआं देती है, यदि उसको हम संसाधन मान लें तो वो एक बहुत ही बड़ा संसाधन बन जाता है, जिसकी कीमत यदि उसमें आंकूँ तो वो पाँच हज़ार प्रति हेक्टेयर के हिसाब से होती है और उससे उर्वरा शक्ति के ऊपर बड़ा अनुकूल प्रभाव पड़ता है।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, अगर खेत में ही मिला दिया जाए तो काफ़ी फ़ायदे मिल सकते हैं, लेकिन अगर जला दिया जाए तो पर्यावरण को काफ़ी नुकसान पहुंचता है, प्रदूषण स्तर काफ़ी बढ़ता जाता है। और आज के समय में हम देख ही रहे हैं कि प्रदूषण का जो स्तर है लगातार बढ़ ही रहा है और कहीं ना कहीं इसकी वजह हम पराली को जलाना भी मान सकते हैं। आपने जिक्र किया यहाँ पर कंबाइन हार्वेस्टर का कि अगर धान से उसकी धान की कटाई इसके ज़रिए की जाती है तो उसका प्रबंधन हो जाता है। और कौन कौन सी मशीन है जिसका उपयोग किया जा सकता है पराली प्रबंधन के लिए खास तौर पर?
देखो, बहुत सारी मशीनें अब मार्केट में आ गई है। सबसे जो आ, आ, मैं ये कहूँ कि सबसे अच्छी जो टेक्नोलॉजी थी वो थी कंबाइन हार्वेस्टर के ऊपर ही हम एक सुपर एस एम एस लगाते हैं। एक ऐसी मशीन है जो पूरी पराली को पूरे यूनिफॉर्मली एक साथ तरीके से पूरे खेत में बिछा देती है, तो फिर किसी भी चीज़ को मैनेज करना आसान हो जाता है।
जी। जी।
इसके अलावा जब हम बात करें कि उसके बाद बुआई कैसे करें, तो दो तीन मशीनें ऐसी बहुत ही अच्छी मशीन आई है, हैप्पी सीडर है, सूप और आपका स्मार्ट सीडर भी आया है। इनसे सीधा धान के जो पुराल खेत में पड़ा है उसके अंदर ही सीधी बिजाई हो जाती है और उसके अंदर सबसे कम खर्चा और सबसे अच्छी तकनीक।
हम्म।
और यदि हम जो बात करते हैं क्लाइमेट चेंज की, तो क्लाइमेट रिजिलियंट टेक्नोलॉजी, यदि बारिश ज़्यादा हो जाए तो भी वो अच्छा है। यदि हीट वेव आई थी, आपको याद होगा दो हज़ार बाईस के अंदर जहाँ काफ़ी किसानों को नुकसान हुआ था, उसके अंदर भी हमें ये हमारे वैज्ञानिक तथ्य ये बताते हैं कि उसके अंदर भी उतना नुकसान नहीं हुआ जितना और जो कन्वेंशनल खेती करते हैं।
जी। हम्म हम्म।
तो ये तीन मशीनें तो इस तरह की मशीनें हैं जो खेत के अंदर सीधी बुआई कर देते हैं। लेकिन कुछ मशीनें ऐसी भी है हमारी जो पराली को खेत के अंदर मिला देती है। जैसे एक प्लाऊ आता है, उसको रिवर्सिबल प्लाऊ बोलते हैं, खास करके जहाँ पे जिन खेतों के अंदर आलू की या सब्जियों की खेती होती है तो उसके अंदर उसको धरती में मिलाना होता है, तो वो उसको वो मशीनें।
जी। जी जी। हम्म
इसके साथ साथ जो को अभी आ, कुछ मशीनें बेलर जैसे आई हैं, ऐसी मशीनें आई जो उनकी गांठें बना देती है पराली की, और उन गांठों को इकट्ठा करके हम खेत से बाहर निकालते हैं, खेत खाली हो जाता है और उसके अंदर फिर खेत की तैयारी करके हम बुआई कर सकते हैं अगली फसल के लिए।
हम्म। जी। अगली फसल के लिए तैयारी कर सकते हैं। तो ये
लेकिन इनको दो भागों में हम बहुत अच्छी तरह से बांट सकते हैं।
जी।
जो हम बात करते हैं खेत के अवशेष का खेत में, तो वो होता है कि हाँ, इन सिटू रेजिड्यू मैनेजमेंट।
हम्म हम्म।
जो हम बेल बना के बाहर ले जाते हैं उसको बोलते हैं एक्स सीटू मैनेजमेंट।
जी।
और आज हम ये बोलते हैं कि इसका इंटीग्रेटेड अप्रोच लेनी पड़ेगी। कहीं पे हम you know in situ management करें, कहीं पे एक्स सीटू मैनेजमेंट करेंगे।
कहीं पर एक सीटू करें। जी।
और जो पराली की गांठें बनाई जाती है उसका इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए अलग अलग अब कुछ एक इंडस्ट्री भी आई है जिसके अंदर उसका यूज़ किया जा सकता है।
बिल्कुल, तो तमाम तरीके की जो मशीनें हैं वो यहाँ पर उपलब्ध हैं, जिससे आप खेत में ही पराली का प्रबंधन कर सकते हैं या फिर खेत के बाहर भी उस पराली को ले जा सकते हैं।
तो इस तरह से हमें
और देखिए, बहुत ही अच्छी बात यहाँ पर जानकारी हमारे विशेषज्ञ ने दी है कि अब आप उसको बेच भी सकते हैं और एक इंडस्ट्री भी स्थापित यहाँ पर की गई है जिसके माध्यम से आपको अच्छी रकम भी यहाँ पर मिल सकती है। आपने तमाम मशीनों के बारे में जिक्र किया है कि हमारे किसान इनका उपयोग कर सकते हैं। क्या इस पर किसी तरह की कोई सब्सिडी भी दी जाती है?
देखो, पराली की समस्या को समाधान करने के लिए केंद्र सरकार ने बहुत ही एक अच्छी स्कीम लेके आए थे, जिसको हम क्रॉप रेजिड्यू मैनेजमेंट स्कीम बोलते हैं।
जी।
इसके अंदर इंडिविजुअल यदि अकेला किसान मशीन लेता है तो उसको पचास प्रतिशत तक सब्सिडी मिलती है।
जी।
ग्रुप बना के यदि कस्टम हायरिंग सेंटर वो बनाए तो उसके लिए अस्सी प्रतिशत तक अनुदान था उसके अंदर।
हम्म।
और इसका मेन मकसद यही था कि भाई जो छोटे किसान हैं जिनके पास जोत कम है वो इंडिविजुअल मशीन नहीं खरीद सकते, तो ग्रुप बना के यदि मशीन खरीदे तो सभी को उसका फ़ायदा होगा। इंडिविजुअल फार्मर ऐसे थे जिन्होंने खुद का, जिनके पास ज़मीन ज़्यादा है तो उन्होंने अपने ही मशीनें ले ली ताकि उसका उसके अंदर सदुपयोग कर सके।
जी बिल्कुल, तो यहाँ पर देखिए आपको मदद भी मुहैया करवाई जाती है। सरकार तो बहुत अग्रसर है कि हमारे किसानों को हर स्तर पर यहाँ पर मदद दे सके, चाहे वो आर्थिक सहायता हो, चाहे मशीनों को उपलब्ध करवाना ही हो, लेकिन कहीं ना कहीं जागरूकता की कमी के चलते अक्सर देखा गया है कि पराली को जला ही दिया जाता है। ऐसे में पराली जलाने से पर्यावरण की बात करें, हम इंसानों की सेहत की बात करें, मिट्टी की सेहत की बात करें, तो किस तरह के दुष्प्रभाव होते हैं?
पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि मशीनें, ये जो स्कीम थी सरकार की, ये पिछले पाँच साल से चली हुई है।
हम्म हम्म हम्म। जी जी।
पूरे यदि पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश की बात करूँ तो करीब ढाई लाख से ज़्यादा मशीनें किसानों को अनुदान पे दी गई।
जी।
पंजाब के अंदर करीब सवा सौ मशीनें हैं, सवा सवा लाख मशीनें हैं।
हम्म
हरियाणा में अस्सी नब्बे हज़ार से ज़्यादा मशीनें हैं और इसी तरह उत्तर प्रदेश में भी पचास से साठ हज़ार मशीनें अवेलेबल है।
हम्म हम्म
इन मशीनों को यदि अच्छी तरह से यूज़ किया जाए तो पराली प्रबंधन बहुत आराम से हो सकता है, लेकिन कुछ दिक्कतें हैं वो हम थोड़ा विस्तार से डिस्कस करूँगा।
हम्म
लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ कि टेक्निकली यदि मैं हिसाब करूँ इन मशीनों का, तो जैसे पंजाब के अंदर है बत्तीस लाख हेक्टेयर के अंदर धान की खेती होती है और सवा लाख मशीनें हैं।
हम्म हम्म
यदि इसको मैं अच्छी तरह से यूज़ करूँ उन मशीनों को तो मुझे लगता है कि पूरा टेक्निकली थ्योरेटिकली तो वो पॉसिबल है कि हो जाएगा, लेकिन वो ऐसा हो नहीं पाता।
हम्म।
उसका रीज़न ये है कि वो जो मशीनें अवेलेबल है वो पूरी कैपेसिटी से नहीं चल पाती।
जी।
मेरे पास मान लो मशीन ली मैंने अनुदान पे और मैंने मेरे खेत को जोत लिया, उसके बाद हो सकता है मैं वो दूसरे किसान को ना दूँ, या कस्टम हायरिंग के अंदर दूसरे किसान को मालूम नहीं है कि मशीन कहाँ अवेलेबल है।
हम्म। जी।
तो ये जो चीज़ें हैं इसके ऊपर हमें तो और ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, आपस में और ज़्यादा समन्वय करने की ज़रूरत है।
जी।
एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, कृषि विज्ञान केंद्र इसके ऊपर लगे हुए हैं, लेकिन अभी मुझे लगता है आने वाले समय के अंदर इन मशीनों का और ज़्यादा अच्छी तरह से यूज़ होगा।
हम्म।
और ख़ास करके जो कस्टम हायरिंग सेंटर के अंदर जो मशीनें हैं वो यदि अपनी पूरी कैपेसिटी में चल जाए तो इस समाधान, इस जो पराली जलाने का जो है उसका समाधान किया जा सकता है।
उपयोग होगा यहाँ पर। बिल्कुल, पूर्ण रूप से समाधान यहाँ पर किया जा सकता है, पराली कोई जलाएगा ही नहीं। लेकिन जैसे मैंने पहले भी आपसे पूछा कि पराली फिर भी लोग अक्सर जला ही देते हैं, तो ऐसे में किस तरह के दुष्प्रभाव देखने को मिलते हैं?
देखो, दुष्प्रभाव की बात करें तो जैसे मैंने बताया था कि एक हेक्टेयर की पराली को जलाते हैं तो you know बारह टन विषैली गैस निकलती है।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
अब ये जो विषैली गैस है ये मनुष्य के लिए, पशुओं के लिए, सोइल के अंदर जो बैक्टीरियाज हैं उनके लिए, मतलब हर चीज़ के लिए धुआं तो आ, देखो अपना इफेक्ट दिखाएगा।
बहुत ज़्यादा।
और इसके अंदर देखो खास करके बच्चे हैं, हमारे बुज़ुर्ग हैं, उनको सांस की प्रॉब्लम आ जाती है।
हम्म।
अभी लेटेस्ट रिसर्च है वो बहुत ज़्यादा इंडिकेट करती है कि इसके दुष्प्रभाव बहुत ज़्यादा हो रहे हैं।
हम्म।
और आप देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं पी एम जो पार्टिकुलेट मैटर है उसके अंदर भी इसका योगदान रहता है। तो ये सांस से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं उसके अंदर ये दुष्प्रभाव करती है।
हम्म।
पशुओं की बात करें तो उनके अंदर भी दुष्प्रभाव आते हैं। और ख़ास करके मैं ये कहूँगा कि जिससे हम अन्न पैदा करते हैं उसके अंदर जो जीवाणु हैं जो हमारे हमारी मदद करते हैं, सबसे पहले तो हम उनको ही जला देते हैं।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल।
और इसी तरह से जब किसान उसको पराली को जलाता है तो अपने को ही सबसे पहले वो धुआं सूंघता है। तो इसके प्रभाव इस तरह से है कि और आप देख रहे हैं अब चारों तरफ जो धुआं या जो एक किस्म से स्मोक बना हुआ है वो सबके लिए ही हानिकारक है। मैं तो ये कहूँगा इसके अंदर यदि कैटेगरी वाइज देखें तो हर हर चीज़ प्रभावित है इसके अंदर।
हम्म। बिल्कुल, चाहे पर्यावरण की बात हो, मनुष्यों की बात हो, पशु पक्षियों की बात हो या फिर हमारी खेत की मिट्टी की ही बात हो जिसमें हम फसल को उपजाते हैं, उसके सेहत पर भी काफ़ी दुष्प्रभाव पड़ता है, क्योंकि उसमें मौजूद मित्र कीटों को भी हम जला देते हैं, जिससे नुकसान तो होता ही है, हमारी जो फसल है अगली उसकी गुणवत्ता भी प्रभावित हो जाती है। तो ऐसे में हमें यहाँ पर जागरूक होना है कि किस तरह से हम पराली प्रबंधन कर रहे हैं। हमारी सरकार पूरी तरह से अग्रणी है हमारे किसानों को सहयोग देने के लिए, जैसे कस्टम हायरिंग सेंटर यहाँ पर स्थापित किए गए हैं, उसके माध्यम से आप मशीनों को ले सकते हैं और अपने खेत में प्रबंधन कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आर्थिक सहायता भी दी जा रही है। और किस तरह के सरकार के प्रयास हैं जिससे हमारे किसानों के समक्ष जागरूकता लाई जा रही है, क्योंकि अगर पराली जला रहे हैं हमारे किसान तो कहीं ना कहीं जागरूकता का अभाव ही नजर आता है।
देखो, पाँच साल पहले मशीनें नहीं थी, जागरूकता किसान को जागरूक तो है, किसान को ये भी पता है कि धुआं हमें भी नुकसान करता है, लेकिन उसके पास उस वक्त ऑप्शन नहीं थे तो मशीनें नहीं थी।
जी। हम्म। हम्म हम्म। जी।
लेकिन पिछले पाँच साल में कंसिस्टेंटली गवर्नमेंट ने जो स्कीम के तहत जो ढाई लाख से ज़्यादा मशीनें दी है उससे इसका काफ़ी प्रभाव भी पड़ा है।
हम्म।
और जो मैं देखता हूँ कि पहले जो सैटेलाइट से जो गणना करते थे कि कितनी आग लगी है, उसमें काफ़ी हद तक हमें मतलब सफलता भी मिली है। इस बार भी आज तक का यदि पिछले साल की कंपेयर में यदि आज की बात करूं, आज तक की नौ तारीख तक की, तो जो डाटा दिखा रहा है उसके अंदर करीब तीस पैंतीस परसेंट जो पराली जलाने के इवेंट्स थे उनमें कमी आई है।
हम्म हम्म।
और क्योंकि जागरूकता और मशीन का अवेलेबल होना, तकनीक का पता लगना, इसके अंदर थोड़ा समय तो लगता है। तीस साल पुरानी बीमारी को आप एक या दो साल में करें ये तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन किसानों में जागरूकता फैली है। लेकिन उसके बावजूद भी उनका, खास करके छोटे किसान जो हैं, उनका कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए हमें उनके साथ काम करना पड़ेगा, उनको बताना पड़ेगा इस मशीन से ऐसे किया जा सकता है। और इसके दूरगामी प्रभाव बहुत अच्छे होते हैं एनवायरनमेंट के अंदर, सोइल की जो उपजाऊ शक्ति है उसके अंदर बहुत फ़ायदा रहता है इसका।
हम्म।
तो ये चीज़ें धीरे धीरे उसका असर आता है और मुझे लगता है कि आने वाले समय के अंदर पराली की जो विकट समस्या है इसके ऊपर काफ़ी पूर्ण रूप से हम कामयाब होना कामयाबी मिलेगी, सुधार आएगी।
हम्म। बिल्कुल, और ज़्यादा सुधार हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा क्योंकि प्रयास तो लगातार जारी ही हैं। सरकार की ओर से अगर हम बात करें, चाहे हमारे देश के वैज्ञानिकों की ही हम बात कर लें, कृषि वैज्ञानिक भी निरंतर यहाँ पर प्रयास में लगे रहते हैं कि कुछ नया ऐसा बनाए जिससे हमारे किसान बिल्कुल इस समस्या में समाधान पा सके, जलाए नहीं। वैज्ञानिक समुदाय की अगर हम बात करते हैं तो किस तरह के रिसर्च हो रहे हैं, किस तरह के प्रयास हो रहे हैं ताकि और मशीनों को विकसित किया जा सके और हमारे किसानों तक जो सहूलियतें हैं वो पहुंचाई जा सके।
देखो, वैज्ञानिक स्तर के ऊपर पराली प्रबंधन से आज से नहीं, पंद्रह साल बीस साल पहले से प्रयास चले चले हुए हैं और कंसिस्टेंटली उसके अंदर हम प्रोग्रेस करते रहे हैं।
हम्म। जी जी जी। हम्म।
अब जो मशीनें आई है उनका जो सुधरा हुआ रूप है वो काफ़ी प्रभावी है।
हम्म।
किसान को जो शुरू में दिक्कतें आती थी वो अब दिक्कतें नहीं आ रही है। और इसके साथ साथ कुछ हम और अलग तरह के तरीके जो हो सकते हैं उसके अंदर किस तरह से, अब जैसे मान लो एनिमल के अंदर पहले जो उत्तरी भारत में जनरली पराली की बजाय गेहूं के भूसा को ज़्यादा प्रेफर करते हैं, लेकिन अब जो रिसर्च आई है उसके अंदर ये क्लियर स्थापित हो गया है साइंटिफिक बेसिस के ऊपर कि पराली को भी उसके उनको खिलाया जा सकता है, उसको कोई कुप्रभाव नहीं पड़ता है।
हम्म। हम्म।
उसके अंदर फिफ्टी परसेंट तक उसको मिला के पराली को भी पशुओं के चारे के लिए यूटिलाइज़ किया जा सकता है।
हम्म।
और कई ऐसे ग्रुप आए हैं, एफ पी ओ भी इस दिशा में कई कई आए हैं जो पराली से आ, मतलब इस तरह के आ, उन्होंने उद्योग स्टार्ट किए और उसकी मार्केटिंग कर रहे हैं।
जी।
अब अब पराली आप देखेंगे तो राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश तक बिकने के लिए किसान लेके जाते हैं उसको चारे के रूप में।
हम्म। जी।
तो इस तरह के प्रयास चारों तरफ से, और इसी तरह से यदि हम कुछ डीकम्पोजर के ऊपर काम किया और डीकम्पोजर में कुछ सफलताएं मिली हमें, तो आ, संग मतलब इंटीग्रेटेड इसका किस तरह से हम समाधान निकाल सकते हैं, वैज्ञानिक वैज्ञानिक इस दिशा में पूरी तरह से काम कर रहे हैं और उसके काफ़ी अच्छे मतलब रिजल्ट्स भी हमें मिले।
जी जी। बिल्कुल। बिल्कुल, तो अभी नहीं बल्कि कई वर्षों से यहाँ पर प्रयास लगातार जारी हैं और बदलते समय के साथ साथ इन प्रयासों से काफ़ी बदलाव भी आ रहे हैं और समस्या का समाधान भी निकल कर आ रहा है। बस अब हमारे किसानों को भी थोड़ा सा जागरूक होने की ज़रूरत है। हम पराली की यहाँ पर बात कर रहे हैं। पराली जलाने से काफ़ी तरह के नुकसान होते हैं, हम प्रबंधन कर सकते हैं। आपने शुरुआत में जिक्र किया था कि एक इंडस्ट्री भी यहाँ पर स्थापित की गई है, इसके बारे में बताएं ताकि हमारे किसान इस ओर अपने कदम आगे बढ़ाएं।
देखो, इंडस्ट्री जो मैं बता रहा था कि एक्स सीटू की बात करते हैं, पराली की गांठें बना के बाहर ले जाते हैं, तो कई इंडस्ट्री इसके अंदर आई है।
हम्म। हम्म।
एक जैसे गवर्नमेंट ने अभी एक प्लांट लगाया, इथेनॉल प्लांट पानीपत के पास है, उसके अंदर इथेनॉल बना रहे हैं।
जी। जी।
आ, संगरूर के अंदर लहरा गागा के पास एक प्लांट लगाया बायो सी एन जी, जिसे बायो सी एन जी बनेगी, उसके अंदर भी बेस जो है पराली को यूज किया जा रहा है।
हम्म। जी।
गत्तों की फैक्ट्री है और फैक्ट्री के अंदर भी। और एक बहुत ही अच्छी चीज़ गवर्नमेंट ने किया कि जो ईंटों के भट्टे होते हैं उसके अंदर भी पराली से ब्रिकेट बनाने के कुछ एक प्लांट अभी शुरू हुए हैं उसके अंदर भी उसका बड़ा यूज़ हो सकता है कि भट्टों के अंदर जो कोयला यूज़ होता था तो कोयले को रिप्लेस करने के लिए हम बीस प्रतिशत तक गवर्नमेंट ने अभी ऐसा ऑर्डर भी निकाल दिया है कि परा जो भट्टे ईंटों के भट्टे हैं उसके अंदर पराली के जो ब्रिकेट्स बना के इनको यूज़ किया जाए।
हम्म।
इस तरह से अलग अलग चीज़ों के अंदर इसका कैसे किस तरह से मतलब ज़्यादा से ज़्यादा पराली बेस्ड बना के उसको हम यूज़ कर पाएँ इंडस्ट्री के लिए, तो उसके अंदर काफ़ी प्रगति हुई है।
हम्म। हम्म।
और ख़ास करके जो इंडस्ट्री के अंदर बॉयलर होते हैं उनको चलाने के लिए उसमें भी अब गवर्नमेंट ने उसके अंदर भी कोशिश की है कि इसके अंदर पराली का कुछ रूप यूज़ किया जाए।
हम्म। जी। जी।
तो मुझे ऐसा लगता है अदिति जी, आने वाले समय में ये जो संगठित प्रयास हो रहे हैं और जिस तरह से इंटीग्रेटेड यूज़ कर रहे हैं हम पराली का, चाहे वो इन सीटू है एक्स सीटू है, ज़मीन में डालेंगे तो ज़मीन में भी फ़ायदा, उसको यदि इंडस्ट्री में डालते हैं तो वो बोलते हैं हम
हम्म। जी। वहाँ भी फायदा है।
अर्न not burn, हमें जलाना नहीं है, उससे कुछ अर्न भी कर सकते हैं।
हम्म। जी।
पर इसके अंदर थोड़ा और ज़्यादा जागरूकता और संगठित होके, अभी क्या होता है कि एक आ, मतलब एजेंसी को मालूम है कि ये कर रहे हैं लेकिन दूसरे को नहीं मालूम, फिर किसान को कैसा पता लगेगा।
हम्म। जी।
तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा मिल के सबको आगे आना होगा और समाधान हो सकता है, ऐसा नहीं है कि समाधान नहीं हो सकता।
बिल्कुल, आगे बढ़ने की ज़रूरत है, बिल्कुल, तभी इस समस्या का समाधान, बिल्कुल समाधान बिल्कुल हो सकता है, बस यहाँ पर जागरूक और जानकारियाँ हासिल करने की ज़रूरत है और हमारे इस कार्यक्रम के माध्यम से तो हम ये प्रयास कर ही रहे हैं। हमारे मेहमान ने इतनी अहम जानकारियाँ सभी तक पहुँचाई हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे आपका सर। आप यहाँ पर उपस्थित हुए, आपने सभी को जागरूक किया, बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज के हमारे इस कार्यक्रम में विस्तार से आपने जान लिया और हम उम्मीद करते हैं कि आपने समझ भी लिया कि किस तरह से आप पराली प्रबंधन कर सकते हैं, पर्यावरण को, अपने स्वास्थ्य को बेहतर बनाए रखने में एक अहम भूमिका निभा सकते हैं। उम्मीद करते हैं आज के कार्यक्रम में दी गई तमाम जानकारियां आपके लिए फायदेमंद साबित हुई होंगी। साथ ही आपको बता दें कि आप अगर कोई सवाल या फिर कोई सुझाव हम तक पहुंचाना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। ईमेल आईडी है हमारी सरकार आपके साथ at the rate Gmail dot com. आप Facebook के माध्यम से भी हमसे जुड़ सकते हैं। Facebook पर जाइए, हिंदी में टाइप कीजिए सरकार आपके साथ, वहां पर हमारा पेज खुलेगा। आप अपने सवाल या फिर कोई सुझाव है तो वो आप पोस्ट कर सकते हैं। D D Kisan call centre number है एक आठ शून्य शून्य एक एक तीन शून्य छह शून्य, जिस पर सोमवार से शनिवार सुबह छह बजे से रात के दस बजे तक कॉल किया जा सकता है। अपना सवाल और सुझाव रिकॉर्ड करवाया जा सकता है, जिसे हम कार्यक्रम में जरूर शामिल करेंगे। तो इसी वादे के साथ कि अगले सप्ताह फिर होगी आपसे मुलाकात, एक नई योजना और सरकार की एक नई पहल पर आपको करेंगे जागरूक। तब तक के लिए दीजिए इजाजत, लेकिन आप बने रहिए Doordarshan Kisan पर। नमस्कार।
नमस्कार किसान भाइयों और बहनों, आप देख रहे हैं मंडी खबर। मैं हूं आपकी ए आई एंकर भूमि। आज हम आपके लिए लाए हैं देश भर की मंडियों से ताज़ा तरीन भाव। सबसे पहले अरहर के भाव। उत्तर प्रदेश की मिर्जापुर मंडी में अरहर का भाव चौदह हजार चार सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल रहा। पश्चिम बंगाल की आसनसोल मंडी में अरहर दस हजार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल पर बिकी। गुजरात की राजकोट मंडी में अरहर के सौदे आठ हजार छह सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल पर हुए। अब जानते हैं सरसों के भाव। गुजरात की जसदण मंडी में सरसों का भाव पाँच हजार छह सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल रहा। राजस्थान की बस्सी मंडी में सरसों पाँच हजार आठ सौ पैंतालीस रुपये प्रति क्विंटल पर बिकी। उत्तर प्रदेश की चौबेपुर मंडी में सरसों के सौदे सात हजार तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल पर हुए। सेब के भाव की जानकारी। गुजरात की गोंडल मंडी में सेब का भाव पाँच हजार दो सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल रहा। हरियाणा की गुरुग्राम मंडी में सेब सात हजार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल पर बिका। महाराष्ट्र की पुणे मंडी में सेब के सौदे बारह हजार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल पर हुए। सभी भाव आवक और गुणवत्ता के अनुसार हैं। तो यह था आज का मंडी भाव। आप देखते रहिए DD Kisan. धन्यवाद।
मोती हमारे इतिहास की धरोहर का वो हिस्सा है जिसने अनादिकाल से मानव और उसकी सुंदरता को सुशोभित किया है। पुराणों से लेकर राजा महाराजाओं और उनकी रानियों के गले के हारों में पिरोए जाने वाले इस कीमती नग ने हमेशा से सभी को आकर्षित किया है। लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि मोती बनता कैसे है। भारत की फार्म लेडी चंचल भार्गव, एक ऐसी अद्भुत महिला किसान जिनके नवाचार के जुनून ने इस शानदार नग को पैदा करने में असाधारण सफलता हासिल की है। भारत की इस फार्म लेडी से प्रेरित होकर सैकड़ों महिला किसान स्वावलंबन की राह पर अग्रसर हैं। राजा महाराजाओं के कीमती नग की खेती करने वाली इस फार्म लेडी को ढेरों सलाम। भारत की फार्म लेडी देखिए रविवार दस नवंबर रात आठ बजे DD Kisan पर।
विदेश में रोजगार की तलाश में जाने वाले कामगारों को जटिलताओं और चुनौतियों से बचाने और उन्हें हर कदम पर मदद देने के लिए विदेश मंत्रालय ने ई माइग्रेट परियोजना के रूप में एक परिवर्तनकारी पहल की है। ई माइग्रेट का उद्देश्य ई गवर्नेंस प्रक्रिया के माध्यम से प्रवासन प्रक्रिया या इमिग्रेशन प्रोसेस को आसान और व्यवस्थित बनाने के साथ साथ भारतीय प्रवासी कामगारों को सशक्त बनाना और कानूनी प्रवासन को सुव्यवस्थित करना है। उत्प्रवासन प्रक्रिया को और भी आसान बनाने के लिए मोबाइल ऐप भी उपलब्ध कराया जा रहा है। इस मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से आप अब आवेदन की स्थिति को ट्रैक कर सकते हैं, भर्ती एजेंटों और विदेशी नियोक्ताओं की खोज कर सकते हैं। साथ ही साथ शिकायत दर्ज करने के अलावा बस एक क्लिक भर से जरूरी जानकारी ऑनलाइन ही प्राप्त कर सकते हैं। सुविधाओं को और बेहतर बनाने के लिए ई माइग्रेट पोर्टल का Bhashini, DigiLocker, common services centre C S Cs और उमंग ऐप के साथ एकीकरण किया गया है। विदेश मंत्रालय भारत सरकार की विदेशी रोजगार प्रभाग की पहल ई माइग्रेट परियोजना ई माइग्रेशन के सभी प्रमुख हितधारकों को एकल मंच पर इलेक्ट्रॉनिक रूप से जोड़ती है। इसीलिए याद रखें, विदेशों में रोजगार के लिए ई माइग्रेट का इस्तेमाल करें, क्योंकि उत्प्रवासी भारतीय न सिर्फ भारत बल्कि गंतव्य देशों की अर्थव्यवस्था और विकास यात्रा में अभिन्न योगदान देते हैं। साथ ही दोनों देशों के राजनयिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक संबंधों की एक महत्वपूर्ण कड़ी है। ई माइग्रेट, सरल सुरक्षित प्रवासन।
बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, ओ टी टी पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर।
मनोरंजन से भरपूर।
डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह आठ बजे दूरदर्शन पर।
देखा भाइयों, अरे इससे तो देवता ही निपटेंगे।
राजेश खन्ना,
अरे पहले पुलिस आकर तुम लोगों से तो निपट ले, उसके बाद मेरे साथ कौन निपटता मैं भी देखता हूँ।
राज बब्बर
इस घर का खाली आंगन इस बात का सबूत है कि मेरे आने की खबर किसी को नहीं है। नहीं नहीं, राजा भाई से काय तकरार होगी, वो तो हमारा सर भी ले लें तब भी हम कुछ नहीं कहेंगे।
और कुमार गौरव की शानदार अदाकारी। साथ में फरहा, दीप्ति नवल, मुनमुन सेन और अमजद खान जैसी बेहतरीन स्टार कास्ट।
मेरी बेटी के बारे में ऐसी बात करने की हिम्मत कैसी तेरी?
शंकर
भैया, अरे राजा भैया,
प्यार,
शंकर, मेरे भैया भौजी गरीब जरूर है,
इमोशन,
मगर भिखारी नहीं।
हम ये सोच रहे हैं कि कहीं तू
तो देखना ना भूलें तीन भाइयों के रिश्तों के उतार चढ़ाव की कहानी फिल्म सौतेला भाई,
राजा की तरह खो गया तो हमारा क्या होगा? हाँ, ये रुपया तुम दोनों की कमाई का हो सकता है,
लेकिन हमारी कमाई तो तुम दोनों हो।
सजन सजन कह गिर गिर जाए अंग से चुनर हमार।
बॉलीवुड टॉकीज में फिल्म सौतेला भाई ग्यारह नवंबर दोपहर एक बजे।
सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल।
बड़े लोगों की बड़ी बात।
ईमानदारी, सच्चाई,
वो इनकलाब लाती है।
मास्टर गंगा, सजाए मौत मिलनी चाहिए।
जुर्म के खिलाफ आवाज,
मुझे पानी पी पी कर गुजारा करने से
भ्रष्टाचार को मिटाने की जंग,
जुल्म सह सह कर जीना मेरे लिए मुश्किल है।
इसी ताने बाने पर बनी है फिल्म शानदार।
मेरा दिल है कुंवारा।
क्यों मुन्ना, ले आए पैसा?
अरे देखता क्या है, ये तेरी माँ का खून है।
जिसमें है मिथुन चक्रवर्ती, मीनाक्षी शेषाद्री, मंदाकिनी, जूही चावला, सुमित सहगल, कादर खान, डैनी डेंजोगप्पा जैसी दमदार स्टार कास्ट।
अब आया ना बात में नमक।
मेरा दिल है कुंवारा, मेरी उम्र कुंवारी।
बॉलीवुड टॉकीज में तेरह नवंबर फिल्म शानदार दोपहर एक बजे।
सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल।
DD Kisan, बदलते भारत की शान।